Hello guys, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग LNMU part third GS paper का question paper का रिव्यू करने वाले हैं, जो 2022 के एग्जाम में पूछा गया है और इसका एग्जाम आज ही हुआ है 8 अक्टूबर को फर्स्ट सिटिंग में। और ये जो question paper है ये आर्ट्स का question paper है और आर्ट्स में ये group A and B का question paper है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, रॉलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस डॉट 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 की अवधि के दौरान अधिनियमित किया गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा option number first Lord Chelmsford. Next question पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी की स्थापना की? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Subhash Chandra Bose. Next question पूछा गया है, चौरा चौरी कांड के बाद गांधी जी ने डॉट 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 को निलंबित कर दिया। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए असहयोग आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, बंगाल विभाजन को किस वर्ष रद्द कर दिया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1911 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, अठारह सौ सत्तावन का वास्तविक विद्रोह निम्नलिखित में से किस स्थान पर शुरू हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Meerut. Next question पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन भारत का प्रथम वायसराय था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Lord Canning. Next question पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसे क्रांतिकारी विचारों के जनक के रूप में जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Bipin Chandra Pal. Next question पूछा गया है, निम्नलिखित में से ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Raja Ram Mohan Roy. Next question पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी जगह बहाबी आंदोलन का प्रमुख मुख्य केंद्र था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Patna. Next question पूछा गया, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका आंसर हो जाएगा जॉर्ज यूले। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, हरिजन समाज पत्र के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A M K Gandhi यानी महात्मा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, लियाकत नेहरू पैक्ट किस वर्ष किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1950 ईस्वी में।
Next question पूछा गया, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को निम्नलिखित में से किसने रद्द किया? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Ripon. Next question पूछा गया है, भाषा के आधार पर किस राज्य का सर्वप्रथम गठन किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Andhra Pradesh. Next question पूछा गया है, महार सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B B R Ambedkar. Next question पूछा गया है, निम्नलिखित में से आ, किसके बीच पूना समझौता हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गांधी जी और भीमराव अंबेडकर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Liaquat Ali. Next question पूछा गया है, 1942 में क्रिप्स मिशन किस वायसराय के समय भारत आया था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Lord Linlithgow. Next question पूछा गया है, भारत की राजधानी को किस वर्ष कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1911। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, दांडी यात्रा के समाप्ति के बाद गांधी जी ने किस तारीख को नमक कानून तोड़ा था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 6 अप्रैल 1930। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, भारत के संविधान में कितने मौलिक कर्तव्यों पर ध्यान दिया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 11। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसे संसद बुलाने का अधिकार है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, चुनाव आयोग से संबंधित व्यवस्था संविधान में किस अनुच्छेद में की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद 324। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, 1975 में आपातकाल की घोषणा करने वाले राष्ट्रपति कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Fakhruddin Ali Ahmed. Next question पूछा गया है, संविधान की किस भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Hindi.
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 30 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, भारत में कुल कितने राज्य हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 28। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, किस वर्ष विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पंचानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 24 अक्टूबर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, बर्लिन की दीवार कब बनाई गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ इकसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, शब्द पिचर किससे संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B baseball. Next question पूछा गया है, क्रिकेट में पहला विश्व कप आयोजित किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, संतोष ट्रॉफी संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B football. Next question पूछा गया है, रंगास्वामी कप संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B hockey. Next question पूछा गया, पहली बार कॉमनवेल्थ गेम खेले गए? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1930 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, इंडिया विंस फ्रीडम किसने लिखी? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Abul Kalam Azad. Next question पूछा गया, वेल्थ ऑफ नेशन किसने लिखी? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Adam Smith. Next question पूछा गया, भारत के तीन प्रमुख फसल मौसम है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी रबी, खरीफ, जायद। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, खरीफ मौसम का मुख्य खाद्य फसल? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चावल। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, बाजरा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Rajasthan. Next question पूछा गया, किसे संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष नियुक्त किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Sachchidananda Sinha. Next question पूछा गया है, छब्बीस जनवरी को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गणतंत्र दिवस।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, अब हमारे संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार शामिल नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संपत्ति का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, पुस्तक इंडिया डिवाइडेड किसने लिखी? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Rajendra Prasad. Next question पूछा गया, प्रसिद्ध इलाहाबाद प्रशस्ति के लेखक कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Harisen. Next question पूछा गया, तृतीय बौद्ध सभा की अध्यक्षता किया गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, Moggaliputta Tissa. Next question पूछा गया है, आय की असमानता मापी जाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Gini Lorenz अनुपात। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गाजर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, फूल का वह हिस्सा जो फल बनता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अंडाशय। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, प्रकाश विद्युतीय प्रभाव किसने खोजा था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Albert Einstein. Next question पूछा गया, निम्नलिखित में से किसे लाफिंग गैस कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, nitrous oxide. Next question पूछा गया, निम्नलिखित में से किस रसायन को फिलोसफर्स वूल कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, zinc oxide. Next question पूछा गया, लोहे का शुद्धतम रूप है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गढ़ा लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, hydrogen bomb dot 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 सिद्धांत पर आधारित है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, परमाणु संलयन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, 2.5। Next question पूछा गया, मरकरी सल्फाइड का सामान्य नाम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सिंदूर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, निम्नलिखित में से किसे पर्ल एस कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका आंसर हो जाएगा K two C O three. Next question पूछा गया, वॉशिंग सोडा का रासायनिक नाम है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, sodium carbonate.
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, खट्टे दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दुग्ध अम्ल, जिसे इंग्लिश में लैक्टिक एसिड कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस धातु को मोम में रखा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B lithium. Next question पूछा गया है, बेरी बेरी किसकी कमी के कारण होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D vitamin B one. Next question पूछा गया है, वसा में घुलनशील विटामिन कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी के। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन हार्मोन अग्रदूत विटामिन है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका आंसर हो जाएगा विटामिन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस संगठन ने वर्ष 2020 का नोबेल शांति पुरस्कार जीता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बीस का आंसर हो जाएगा W F P. Next question पूछा गया, नोबेल पुरस्कार प्रत्येक वर्ष कितने श्रेणियों में दिया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी छः। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, भारत रत्न पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Indira Gandhi. Next question पूछा गया है, क्योटो प्रोटोकॉल कब हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ संतानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, भारतीय संसद में कौन शामिल किए जाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इनमें सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, भारत का सबसे पुराना तेल कारखाना। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Digboi Assam. Next question पूछा गया, भारत का सबसे प्राचीन पर्वत है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Aravalli. Next question पूछा गया है, इसरो कहाँ अवस्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Bengaluru. Next question पूछा गया, सतीश धवन अंतर्राष्ट्रीय केंद्र की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ इकहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, वायु में सबसे ज़्यादा प्रतिशत होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C nitrogen. Next question पूछा गया, भारत विश्व व्यापार संगठन में सम्मिलित हुआ। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ पंचानवे।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, इंडियन इकोनॉमिक क्राइसिस पुस्तक किसने लिखी? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, C T Kurian. Next question पूछा गया है, तीन कठिया पद्धति संबंधित थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कृषि से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, डेजर्ट नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Rajasthan. Next question पूछा गया है, दुनिया के पहले ग्रीन हाउस गैस निगरानी उपग्रह का नाम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Ibuki. Next question पूछा गया, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में कितनी अनुसूचियां हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छः। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, अंतर्राष्ट्रीय जल दिवस मनाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बाईस मार्च। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, डॉट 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 बिहार का राजकीय पशु है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गौर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, कार्बन के अर्धजलीय कण के कारण उत्पन्न होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, श्वसन संबंधी समस्या। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, अधिकतर कालिक उत्पन्न करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ताप विद्युत संयंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, ऑर्निथोलॉजी के अध्ययन किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पक्षी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, जानवर व्यवहार के वैज्ञानिक अध्ययन को कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आचार विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, हड्डी मसल्स से डॉट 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 की सहायता से जुड़ी होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, tendon. Next question पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन जैव अपघटीय प्रदूषक पदार्थ है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, sewage. Next question पूछा गया, दूषित पानी डॉट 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 की सहायता से शुद्ध किया जा सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सूक्ष्म जीव। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, भारत सरकार ने कब जल अधिनियम पारित किया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ चौहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, डक्कन पास कहाँ अवस्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दक्षिण एवं छोटा अंडमान। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, टिहरी बांध।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, भारतीय जनांकिकी इतिहास में महान अभिजक वर्ष कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1921। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक भूकंप प्रभावित क्षेत्र है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गंगा ब्रह्मपुत्र घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, सीपीआर पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Chennai. Next question पूछा गया, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Dehradun. Next question पूछा गया है, इसरो की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, किस फसल को वृक्षारोपण फसल माना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A coconut. Next question पूछा गया है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Canberra. Next question पूछा गया, प्रदीप्ति का एसआई मात्रक है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लक्स। और लास्ट क्वेश्चन पूछा गया है, वाटर गैस मिश्रण है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A C O plus H two. I hope you enjoyed the lesson. If you like the video, do subscribe my channel and press the bell icon so that you never miss an update. Thanks for watching.